हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने youtube चैनल नॉलेज में। IFMS 3.0 पर जो february माह का वेतन है, जो बजट अभाव में प्रोसेस नहीं हो पाए थे, उस सिस्टम में डीए जो है वो 50% ऑटोमेटिक आ गया है सभी एम्प्लॉयज़ के, जो भी जिनके भी वेतन आरित नहीं हुए हैं february माह के। अब उनके जो बिल प्रोसेस करवाते हैं हम, तो वो 50% से हो रहे हैं, 46% से नहीं हो पा रहे हैं। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, आइए जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको IFMS पे लॉगिन कर लेना है। आपको यहाँ बिल्स पे जाना है। सबसे पहले बिल्स में आपको सैलरी बिल्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। सैलरी बिल्स में आपको सैलरी प्रिपरेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। एंड नीचे ऑप्शन मिलेगा पार्शियल पे का। जैसे आप पार्शियल पे पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे दो तरह की चीजें सीख रहे हैं। जैसे आपको एक तो 46% से बनाना है एंड आप किसी भी एम्प्लॉय की पार्शियल पे कैसे बनाएंगे। तो आपको यहाँ पे पहले जिसकी भी एम्प्लॉय की बनानी है उसको 100 कर लेना है यहाँ पे, और उसका नेम यहाँ पे सर्च करना है। हम यहाँ पे नेम सर्च कर लेते हैं पहले उस एम्प्लॉय का जिसकी हमें पार्शियल पे बनानी है। तो यहाँ हमें वो एम्प्लॉय मिल गया है, तो हमें इसके सामने यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे, पार्शियल पे का ऑप्शन खुलेगा। फाइनेंशियल ईयर हमें यहाँ पे 2023-24 सेलेक्ट करना है। मंथ हमें यहाँ पे ध्यान से february 2024 ही सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको क्या ऑप्शन मिल रहे हैं, डायरेक्ट नीचे सबमिट का मिल रहा है। अब आपको यहाँ दिखेगा आइकन प्लस, प्लस का मतलब आइकन है ऐड न्यू। इस पे आपको सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको बहुत सारे तरह के ऑप्शंस मिलते हैं। एम्प्लॉय की जो सैलरी है वो पूरा यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगी। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा enter a date range. Date range आपको कहाँ से कहाँ तक लेनी है, तो आपको february मंथ की लेनी है, तो यहाँ से february सेलेक्ट करेंगे हम। February में हमें 1 तारीख से सैलरी बनानी है 29 तारीख तक, तो पहले एक सेलेक्ट करना है, उसके बाद आगे मत चल जाइएगा, यहीं से आपको डेट सेलेक्ट करनी है वापस से 29। तो दोनों का ब्रेकअप यहीं पे ही सेलेक्ट होगा। उसके बाद जो ग्रुप है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। एक बार हम वापस से सेलेक्ट कर लेते हैं, इसमें थोड़ा यहाँ हम देखेंगे जो ग्रुप है वो ऑटोमेटिक रहेगा यहाँ पे। उसके बाद हमें यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करना है। यहाँ हमें डेट रेंज जरूर देखना है सबसे पहले कि किस डेट से किस डेट तक है। रीजन डाल दीजिए आप, पार्शियल पे लिख दीजिए या कुछ भी लिख दीजिए। उसके बाद हमें यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करना है। जैसे हम ऐड बटन पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने यहाँ सैलरी आ जाएगी। कितनी तारीख से कितनी तारीख तक के ये जरूर देखिए यहाँ पे, फ्रॉम डेट टू डेट, 1 february से 29 तारीख, पे ईयर 2023-24, पे मंथ सेकंड का मतलब February, एंड पे डेज 29 डेज की हम सैलरी बना रहे हैं क्योंकि february में 29 डेज की सैलरी बनी थी। अगर आपको लगता है आपने यहाँ पे गलत डेट चूज कर ली है, गलत डेट सेलेक्ट हो गई है, तो यहाँ से आप इजीली उसको डिलीट भी कर सकते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, ये मैसेज देगा are you sure want to submit this request. आपको यहाँ पे यस बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यस बटन पे क्लिक करेंगे, आपके पास सक्सेसफुल का मैसेज आएगा, एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, उसको आपको यहाँ पे ओके कर देना है।
जैसे ही आप ओके करेंगे, अब आपको आगे क्या करना है, आपको यहाँ पे सबसे पहले अब सैलरी बिल्स में जाना, बिल्स में जाना है वापस से। बिल्स में जाने के बाद सैलरी बिल्स में जाना है। सैलरी बिल्स में जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे एक पार्शियल पे का, तो आपको यहाँ नीचे देख लेना है, वो मिल जाएगा। ऑटो सैलरी प्रोसेस के नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा auto salary process, salary not process, regular salary manual and option last में मिलेगा पार्शियल प्रीवियस मंथ सैलरी। तो इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे हम सैलरी प्रोसेस करवाते हैं, मान लीजिए मार्च की करवा रहे हैं तो वो रेगुलर सैलरी से प्रोसेस करवा देते हैं अगर किसी की प्रोसेस नहीं होती है। बट अगर किसी की पार्शियल पे आपको प्रोसेस करानी है तो पार्शियल प्रीवियस मंथ सैलरी से ही आपको वो प्रोसेस करवानी है। अब आपको यहाँ फाइनेंशियल ईयर पे क्लिक करना है और मंथ सेलेक्ट करना है february. उसके बाद सर्च बटन पे क्लिक करना है। आप देखेंगे वो जो एम्प्लॉय था जिसकी हमने सैलरी प्रोसेस करवाई है 29 डेज की, वो यहाँ पे हमें शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड इनिशिएट बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही इनिशिएट बटन पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपको मैसेज मिलेगा, are you sure want to submit this request. आपको यस बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यस बटन पे क्लिक करेंगे, bill reference number has been successful submitted. अब आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। अब ये बिल यहाँ पे यहाँ से आपको दिखेगा अभी, लेकिन अब हम कहाँ जाएंगे, अब हमें जाना है वापस से ऑटो सैलरी प्रोसेस में। अब हम यहाँ चेक करेंगे कि हमें ये बिल यहाँ मिलता है या नहीं मिलता है, क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम ही प्रोसेस करवा रहा हूँ इसको। 2023-24 सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे एंड ग्रुप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, अब आप देखेंगे कि वो जो एम्प्लॉय था उस ग्रुप में, उसकी डिटेल्स यहाँ पे हमारे सामने शो हो गई है एंड उसकी पे डिटेल आपको यहाँ से चेक कर लेनी है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ही एम्प्लॉय है, सैलरी किसकी प्रोसेस हुई है, एक एम्प्लॉय की, और आ रहा है यहाँ पे option bill not forward to treasury. तो आपको सिंपल यहाँ पे बिल नंबर पे क्लिक करना है। बिल नंबर पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अपडेट शेयरिंग का ऑप्शन है। अगर इस बिल में अपडेट शेयरिंग होती है तो आपको यहाँ पे पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है एंड उसमें सी ए एस एफ में जो भी 40 80 40 60 जो भी होता है वो आपके अकॉर्डिंग कर लीजिए। और उसके बाद सिंपल आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स एक आप लेटर बना सकते हैं कि हमारी february की सैलरी इस तरह से प्रोसेस नहीं हो पाई थी तो हम पार्शियल पे में यहाँ पे february की सैलरी 46% से अपलोड कर रहे हैं, या एब्सेंटी स्टेटमेंट जो भी अदर डॉक्यूमेंट्स है वो आप लगा रहे हैं february के मंथ में, इनकम टैक्स सर्टिफिकेट, तो आपको उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है एक एक करके। और सिंपल यहाँ पे आपको एक बार उसकी पे डिटेल जरूर चेक करनी है प्रोसेस कराने से पहले, वो आप व्यू रिपोर्ट में जाके कर सकते हैं, inner schedule, outer schedule and दूसरे जो भी शेड्यूल है। उसके बाद सिंपल आपको यहाँ पे प्रोसेस बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसेस बटन पे क्लिक करेंगे, चार टिक मिलेंगे एंड आपको यस बटन पे क्लिक करना है। आपका बिल यहाँ से सक्सेसफुली ट्रेजरी फॉरवर्ड हो जाएगा। तो इस तरह आप एक बार एक बार ट्राई कर सकते हैं इस तरह से 46% से बिल बनाने का। मैं एक बार आपको बता देता हूं, यहाँ पे आपको डीए यहाँ पे 46% ही दिखेगा, इसकी पे डिटेल में दिखा दूं आपको, यहाँ आप देखेंगे बेसिक पे आ रही है जो उनचास हजार तीन सौ एंड डियरनेस अलाउंस आ रहा है बाईस हजार छह सौ अठहत्तर। आप निकालेंगे तो इसका जो रेशो रहेगा वो 46% डीए का ही रहेगा। तो इस तरह आपको एक एक चीज चेक करनी है, उसके बाद ही ये सैलरी आपको प्रोसेस करवानी है। बाय चांस अगर ट्रेजरी से ऑब्जेक्शन आ भी जाता है तो आप उसे रिमूव करके वापस से सेंड कर सकते हैं। तो ये थी आज की पूरी प्रोसेस। एक तो partial pay आपने सीख लिया है कैसे करना है एंड 46% से आपको सैलरी बिल कैसे बनाना है प्रीवियस मंथ का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.